नुह साइबर इथाना पोलस ने दो ऐसे साइबर ठगों को दबोचा है जो महिलाओं को गर्भवती करने के नाम पर रुपियों का लालच देकर लोगों से ठगी करते थे इसके लिए बकायदा ये ठग सोशल मीडिया के माधियम से फर्जी विग्यापन डाल कर लोगों को जहासे मिलाते थे प्रेग्नेंट जॉब नाम से ठगों के उस्तादों ने विग्यापन दिया था और कहा था कि ऐसी महिलाओं को प्रेग्नेंट करना है जिसको औलात नहीं हो रही अगर आपने ऐसा कर दिया तो लाखों रुपे मिलेंगे एजनसी के अनुसार ये मामला हर्याना के नू जले में सामने आया है यहां महिलाओं को प्रेग्नेंट करने के लिए पैसे देने वाले फर्जे विग्यापन सोशल मीडिया पर पोस्ट किये जा रहे थे जब ये विग्यापन पुलस अफसरों के संग्यान में आये तो अधिकारी भी हैरान रहे गए इसके बाद मामले की जाँच परताल की गई और पुलस ने नू में दो लोगों को गिरफतार कर लिया पुलस के अनुसार आरोपी सोशल मीडिया पर फर्जी तरीके से विग्यापन पोस्ट करते थे जिसमें लोगों को नी संतान महिलाओं को प्रेगनेंट करने के लिए पैसे देने की बात कही जाती थी ये ठग लोगों को फसाने के लिए महिलाओं की फेक तस्वीरों का इस्तमाल करते थे जब कोई व्यक्ती विग्यापन देखकर उनसे संपर्क करता था तो वे उनसे रजिस्ट्रेशन फीस और फाइलिंग की कॉस्ट वसूली करते थे इसके बाद उन्हें वो ब्लॉक कर देते थे पुलिस का कहना है कि जाच में चार से जादा फेक फेस्बुक अकाउंट और फेक विग्यापन मिले है आरियोपियो को गिरफतार कर शनिवार को अदालत में पेश किया गया जहां से उन्हें नियाय के हिरासत में भेज दिया गया है